पाग पगीचा फल फूलो और फसलो की हर्याली की हम बेजो की बाते करते उत्तम जलसन सादन की हम तुखनी की बाते करते फसलो के उत्पादन की पर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को दोंगों की ह हर्यांगन का प्यारा सागी दर्शन मैं स्रिस्टी गुपता स्वागत है आपके अपने मन पसंदीदा गारिकरम कृषी दर्शन में किसान भाईयों आज हम बहुत सारी बाते करने वाले हैं लेकिन उससे पहले कारेकरम की शुरुआत करते हैं क्रिसी समचार से राश्ट्रे क्रिसी विकास योजना के तहत गव्य विकास विभाग द्वारा राज्ज्य के कही जीलों में संकर नसल के दुधारू गायों का बित्रण पसुपालकों के बीच अनुदान और बैंक रिन के आधार पर किया जाता है इस योजना का लाव लेने के लिए पसुपालक सम्मतित विभाग में आवेदन दे सकते हैं संकर नसल के दुधारू गाय के बित्रण का लाव वैसे पसुपालक जो गरिवी रेखा से नीचे हैं स्वयम सायता स्वमू के सदस्षे तथा जार्खन डेरी पोजक द्वारा संचारी दूद पत्थो के सदस्षे हैं साथ ही स्वयम सायता समू प्रगत सिल्किशान, युवा सिच्छित बेरोजगार, लगू उद्धमी और बड़े उद्धमया ले सकते हैं इस योजना के अंतरगत दो गाय या भैस से लेकर पांस सो गाय या भैस तक अनुदान या बैंक रीन पर लाभुक वी योजना अनुसार उपलत कराए जाती है ठन के मौसम में शुक्रों में चर्म रोग लगने की संभावना रहती हैं जैसे बाल जढने, चमडे में दाने निकलना या खुजली इत्यादी इन चर्म रोगों के से बचने के लिए सुक्रों के आवास और सुक्रों को साप सुत्रा रखना चाहिए सुक्रों को नियमित नहाना चाहिए साथ ही आवाज की भी नियमित सफाई करने से चर्म रोग लगने की संभावना कम हो जाती है खुचल रहते हैं और बाल बगेरा गिरने लगता है दाने हो जाते हैं तो इससे बचाने के लिए करंज का तेL और नीम का तेल पचास मेल करंज का तेल पचास मेल नीम का तेल 10 강 कपूर और 10 ग्राम गंधक को अच्छी तरह मिला करके बाल के जड़ में innovat lager लगाने से Bから परवेदों का चुनाव करें। भिंडी के उन्नत परवेदों में मकमली, तुलसी, रोहनी बेहतर माने जाते हैं। ये परवेद अच्छी मात्रा में उपज देने के लिए प्रचलित है। अरहर की फशल में बरतमान समय में फली छेदक कीड लगने की संभावना रती है। ज़िया तरकिश्णक फली छेदक कीड के नियंतर के लिए रासायनिक दवाओं का परियोग करते हैं। परन्तु किश्री विश्टकों की सलाह है कि इस रासायनिक दवाओं के बज़ाए नीम या BT इत्यादी जैविक दवाओं का परियोग लाबकारी होता है। यदि कीटों का परकूब ज्यादा हो तो रासाइनिक दवाओं का इस्तेमाल करें। अरहर में जैसे अब देखते हैं जो पीलू जो आता है फल चेदक जो बहुत ज्यादा होता है। इसको बचाने के लिए आपको जैविक दवा पहले इस्तमाल करना है। जैसे BT करके एक दवा है, वो 0.2 ml आपको स्प्रेइंग करना है। इसके बाद नीम सीट करनल एक्स्ट्रेक्ट करना है, हाल्ट और डेल्फिन का दवा मिलता है, एजाइविक दवा है, इसका स्प्रेइंग करना है, इसके अलावा अगर फिर भी आपको खेत में दिख रहा है पीलू, तब आपको केविकल दवा में जाना चाहिए. निकाई गुड़ाय के काम को बेहतर तरीके से करने के लिए किसान डचो का इस्तेमाल करते हैं, इस क्रिशी उपकरन से खेत में निकाई गुड़ाय करने के साथ-साथ नाली और मेर भी बनाया जा सकता है, यह है डचो, निकाई गुड़ाय के काम के लिए निर्मित इस उपकर क्या जा सकता है और अब एक नज़र राज्य के कुछ पर्मुक्षरों के मौसम के मिजास पर आज राज्य के कुछ पर्मुक्षरों के तापमान इस परकार दर्च किये गये रांची अधिक्तम 22 डिग्री सेल्सियस और 99 डिग्री सेल्सियस देवगर अधिक्तम 22 डिग्री सेल्सियस और 99 डिग्री सेल्सियस जमसेथपूर अधिक्तम 26 डिग्री सेल्सियस और 99 डिग्री सेल्सियस मेदनी नगर अधिक्तम 22 डिग्री सेल्सियस और नियुएंटम 10 डिग्री सेल्सियस धनबाद अधिक्तम 22 डिग्री सेल्सियस और नियुएंटम 11 डिग्री सेल्सियस क्रिशी समाचार में आज इतना ही अगले दीन अगले अंग में फिर मुलाकात होगी कुछ तायातरिन खबरों के साथ तब तक के लिए दिजे इजाज़त नमस्कार जुहार अभी आपने देखा क्रिशी समाचार जिसमें जाना मौसम का हाल मंडी भाव एवं क्रिशी के नई नई तकनीकों के बारे में जानकारी ली तो हमारा वक्त हो चला है एक छोटे से विराम का विराम के बाद हम जल्द ही आजिर होंगे करीमि यंपे पूरी हो भरपाई फसल भीमित रहे हैं का ऊठाई के बाद घृत में तो हमने या औरुन अब हररीं बवर खाय कनो समक्दर है सब खिशान भी मा कराएं अवर्दान मंत्री फसल भी अरे बाई सुना नहीं क्या के सी ने किसानों का जिंदीकी वदल दिया है देश के छोटे किसान एक लाग साथ हजार रुपिय तक काकष बिना किसी गारंटी को ले पाएंगे ब्याज खुरों से भी पीछा चुटा, मैं तो जभी खेती का पूरा समान मुझा लिया केशी शी का भी को जबाव लिया, ब्याज चुकाने के लिए पूरा एक साल मिलता है समय पर भुक्तान करने पर केवल चार परसेंट के सालाना ब्याज पे लोन मिल गया मुझे अपना अधार कार्ड लेटस फोटो और जमीन के कागजात लेके अपलाई करो बस और नामांकर मरने के लिए जेब भी धिली नहीं करनी पड़ी चचा उधार चुकाने के 24 घंटे के बाद उतने ही पैसे वापस निकाल सकते हैं के सी सी नहीं किसानों की जेजिकी वाकई बदल दी है तो आप भी किसान क्रेडिट कार्ड अपनाए और सहस्ता से रिंड पाए विराम के बाद आप सभी किसान भाईयों का एक बर फिर से स्वागत है किसान भाईयों अगर हम बकडियों की बात करे तो अगर आप बकडियों का पालन कर रहे हैं तो इन मौसम में उनकी किस प्रकार देखभाल करे कैसे करे किन किन बातों का ध्यान रखे जिससे की बकडियों को अच्छा सा दिखभाल हो सके तो आईए इस विशे में जानकारी लेते हैं हमारे विशेशग्य से बकरी ग्रामीन अर्थ ववस्था की रीड होती है और इससे प्राप्त होने वाली वस्तुए मसलन दूद, बाल, चमडे, जविखाद, इत्यादी सभी तरह से लाबदायक होते हैं ऐसे में इसके पालन पोशन में थोड़ी साबधानी बरतनी चाहिए और अगर मौसम सरदी का हो तो विशेश तोर पर बकरियों का खयाल लखना चाहिए आज हम पहुंचे हुए हैं कृष्णिविज्ञान केंद्र कोडर्मा जैनगर में और हमारे साथ है डॉक्टर सुधानशु सेखर जिनसे हम बातशीत करेंगे और जानेंगे कि बकरियों की देखभाल कीस प्रकार से करें तथा उसका प्रबंधन हमारे किशान भाई कीस प्रकार से कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं बकडी को जो है पूर मेंस काउ कहा जाता है गरीबों की गाये क्योंकि ये जो लेंडलेस की सान है हमारे भूमी हीन की सान है साथ ही जो सिमान की सान है वो भी बड़े आसानी से बकडी पालन कर सकते हैं बक्री पालन में मुख रूप से जो हमें समय अनुरूप जो काम करना रहता है बक्री जो है ये कोई भी गिरा हुआ चारा नहीं खाता है और गिरा हुआ चारा नहीं खाने के कारण हमें चारागाह का वेवस्था करना चाहिए सर पर्थम में बताना चाहता हूँ कि बकड़ी के आवास के बारे में बकड़ी का आवास ऐसा होना चाहिए जिसमें डायरेक्ट जो है आपका ठंडी हवा का परवेश्टा हो अर्था यह पूरव से पस्छिम की दिशा में होना चाहिए और अगर अच्छा ये हो कि अगर बकडी को आप मचान पे रखके बकडी पालन करेंगे तो उससे बहुत सारा लाब होगा क्योंकि इसमें ठंड भी कम लगेगी साथ ही जो है बकडी में बहुत सारा जो बार्म की समस्या कीरे की समस्या उसके पेट में कीरे हो जाते हैं जो की ठंड का मौसम बक्रियों के लिए प्रजनन के लिहाज से अनुकूल होता है लिहाजा इसके छोटे छोटे बच्चों का ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है डॉक्टर सुधानशू शेखर कहते हैं कि सबसे पहले बच्चे को जर्म के तुरंत बाद फेनुस पिलाना चाहिए ताकि उसे गर्मी भी मिल जाए और रोग से लड़ने की शमता भी बढ़ जाए है कि बकरी में अभी जो ठंड की समस्या है इसमें अभी देखे कि ये जो है सभी बकरियों के लिए परजनन के लिए काफी अच्छा है इसी समय अधिकांस बकडियां अपने बच्चे को जन्व देती है तो जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उसका देखवाल काफी अवस्यक हो जाता है क्योंकि अगर आप देखवाल अच्छी तरह नहीं करेंगे तो बहुत सारी बकडियां के बच्चे की मिर्द्यू हो जाती है इसके लिए हम कुछ साबधानी यहां बरतने की जरूरत है सरकरतम जो बकड़ी के बच्चा जन्व के समय हमें फेनुस पिलाना चाहिए जितना जल्दी हो सके उसे कुलस्टरम जिसको फेनुस बोल-चाल की भासा में करते हैं उसको तुरत पिलाना चाहिए इस से बकडी के बच्चे को गर्मी भी मिल जाता है साथ ही उसे रोग के लड़ने की छमता भी मिल जाता है इसके अलाबा जो है हम ऐसा वेवस्था करेंगे कि उसको पुवाल पर रखेंगे और बकरी के बच्चे को जूट के बोरे से ढखके रखेंगे डॉक्टर सुधानशु शेखर कहते हैं कि जाड़े के मौसम में बकरी में निमोनिया की समस्या ज्यादा होती है लिहाजा हमें ऐसी वेवस्था करनी चाहिए कि उसके बाड़े से धूप के वक्त ही बाहर जाने दें और ये ठंड़े के मौसम में जो है सबसे जादा जो परिशानिया होती है वो निमोनिया की होती है संस तेज चलने लगता है।, हो खाना पीना कम करदेता है। रहुत इससे बचाओ के लिए हम बच्चे को थोड़ा सा जो चाड़ा देंगे वो चड़ने के लिए जो चाड़ा देंगे वो हम ऐसा बिवस्था करेंगे कि बकडिया जो है धूप के समय ही बाहर रहे अर्थात 9 बजे के बाद ही बकडी को बाहर चारागा के लिए भेजेंगे और स ठंड के मौसम में बक्रियों में कई प्रकार के रोगों का खत्रा बढ़ जाता है। इस बीमारी का लक्षन ये है कि बक्री के जो होट है उसमें घा हो जाता है। बक्रिया जो है को बहुत तेज बुखार होता है और जब तीन चार दिन ये बीमारी हो जाता है तो उससे डैरिया भी होने लगता है। इस बीमारी से बचाओ के लिए हमारे यहां टीका तो और इस जैसा कि आगे हम भताये हैं लगकड को नतीन जिले करी बदेशर है तो इससे बंगे और सबीक भारक की development itself और इसके अलावा जो है ये समय जो है इस समय में खासकर ठंडे के मौसम में बकडियां को थोड़ा अतरिक्त दाना देनी की ज़रूरत है क्योंकि जो कुछ जादा इस मौसम में कुछ जादा इनर्जी की ज़रूरत होती है जो बकडियों को गर्म होने में सहायक होता है इसलिए जो भी गर्वती बकडी हो या दूद देने बाली बकडी हो उसमें अतरिक्त दाना 200 गराम परती बकडी देंगे तो इस तरह अगर आप जैसा हमने आवास वेवस्था बताया, भोजन वेवस्था बताया, साथ ही रोक के से जो बचने का वेवस्था बताया अगर इस तरह आप बकरी पालन करेंगे तो अपना एक अच्छा जो है आप बकरी पालक बन सकते हैं और अधी कामदनी प्राप्त कर सकते हैं डॉक्टर सुधांशू शेखर कहते हैं कि जितना हो सके बकरी को ठंड से बचाएं ताकि वे स्वस्त और सुरक्षित रह सकें जाहिर है जब वो स्वस्त रहेंगी तभी तो आपको ज्यादा मुनाफ़ा हो पाएगा मुक्त जो ठंड के मौसम में सबसे पहले अगर हम जैसा की आगे बता चुके हैं सबसे बड़ा चीज है कि इस मौसम में आप जो बकडिया है उनको सीधे हावा से मतलब सीधे ठंडी हवा से संपर्क में ना रखें साथ ही उसको जूट के बोड़े से ढखके रखें जहाँ बकडिया बकडिया साला है उस बकडिया के दिवार खिरकी ये समय जूट का बोड़ा से वो ढख दें लेकिन साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि उसके अंदर जो है गैस ना भड़े मतलब उसमें सीधे हवा आने की भी वेवस्ता हो नहीं तो आपका निमोनिया का प्रकोप आपके फारम पे बढ़ जाएगा अब ही आपने जाना कि बक्रियों की देख भाल पालन कैसे कर सकते हैं तो अब हमारा वक्त हो चला है फिर से एक विराम का विराम के बाद हम जल्दी आजिरूंगे सुमजाच कराओ मुफ्त सॉयल हेल्थ कार्ड ले जाओ भी मुनासिब भीज लगाओ सही किस्म की खाद ले आओ जितनी जरूरी उतनी डालो सही मात्रा खुद पहचानो इसको अपना मंत्र बनालो मिट्टी की सेहत तो जानो करें विराम के बाद आप सबी किसान भाईयों का एक बर फिर से स्वागत है किसान भाईयों अगर बीच की बात करें तो अगर हम अच्छे तरीके से बीच का उत्पादन करते हैं तो हमें अच्छा फसल मिलेगा और इससे लाब भी मिलेगा लेकिन वहीं अगर हम बीच का उत्पादन अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं तो हमारा फसल भी अच्छा नहीं होगा तो आज हम जानेंगे कि गुन्वता पर्ण बीच का उत्पादन कैसे करे किन-किन बातों का ध्यान रखे जिससे कि सफलता पूर्वक बीच का उत्पादन हो सके तो आईए इस विशे में जानकारी लेते हैं हमारे विशिशक्य से जैसा कि आप जानते हैं हमारा यहारकंड क्रिसी प्रधान राज्य है यहाँ पर अधा से अधिकावादी क्रिसी कारी करती है जब क्रिसी कारी की बात करते हैं तो बीच का अस्थान प्रमुक है क्योंकि बीच से ही अच्छे फल और अच्छे पैदावार होते हैं किसानों को अर्थिक लाव होता है जी हम बात कर रहे हैं कि बीज उत्पादन का सही तरीका क्या है किस तरीके से बीज उत्पादन किया जा तकि हमारे किसान भाईयों को इसे अधिक सदिक लाव मिले देखी हमारे प्रदेश के किसान भाई तो उत्पादन तो करी रहे हैं चाहे दरहनी सब्जियों का उत्पादन हो चाहे लत्रवाली सब्जियों का हो चाहे अनाज की हो चाहे तलहन सभी तरह के धान के सभी तरह के कृशी कार के जितने भी फसलेन पर हम लोग काम कर रहे हैं उ किसी भी खेती के लिए बीज का आधे का युगदान होता है तो एक बीज उत्पादन भी एक बहुत प्रमुक कड़ी है और इसके गुडवत्ता युग बीज उत्पादन के लिए बहुत सारी साउधनिया रखनी पड़ती है इनके बारे में हम लोग आकिसान भाईयों से बात करेंगे इस कि लिए बात करते हैं इसका लगानी कितनी ओनी चाहिए दूरी कितनी होनी चाहिए बढादनी कतनी हो चाहिए यह बहुत करना है उसके बीज की तुम पादन के सान भाई को करना है उसके लिए सबसे पहले राज हमारा करता जहाम संस्थान मां पर इसका प्रमाडिक लिए पर से सं कराना पड़ता है। उसके बाद भीज का होता है और educate making करते हैं वैसे ही बीज उत्पादन के लिए या भी उसी तरह के जमीन का चुनाव किया जाता है बलुई हलकी नुम्मट मिट्टी जिसमें जल निकास की अच्छी बेवस्था हो जीवां से उत्खाद प्रचुर मात्रा में हो उसमें हम लोग बीज के उत्पादन के लिए सिफारिश करते हैं ऐसी मिट्टी जिसम में दो तरह के किस्बें पाई जाती है एक तो होती है सोपरागडवाली जिसे हम सलफ पॉलिनेटर कहते हैं उसक्रासपाल्नेशन वाली जितने भी लतर वाली सबजियां है और जाहे कद्दू हो नेनुवा हो जिंगी हो सभी में परपरागड़ होता है तो सबसे बड़ी आ बहुत ही आउस्टेक होता है ऐसा देखा ज्यादा है किसान भाई एक पास पास दो किस्मों को लगा देते हैं इसे हम कद्दू की बात करें अगर दो कद्दू की किस्मों को आसपास लगा देंगे तो इसमें पर परागड होने से बीज हमारा सुद्ध नहीं पर मिलता है इसल सब्सक्राइब करते हैं यह तो लगाने का तरीका बता है कि 400 मेटर के दूरी होने से सुधुता रहता है लगाने का तरीका किस तरीके से लगाए-डुरी कितनी होनीशाहिए विलते किस अनिगर के लाइन से लाइन की दूरी हम टामाटर में साथ सेंटी मिटर और पूद के दूरी हम लोग रखते हैं इन सम्में लाइन लाइन की दोरी मुश्कुष से हम लोग 20-20 cm दखते हैं लाइन में बुआई की जाती है ध्यान इस बात का रखना है कि खर पतवार एकदम नहीं उगने होने चाहिए और कई बार देखा जाता है कि फसल के जमाव वंकुरण के बाद जब नबढ़ा हो जाता है और उससे जो है हम किसान भाईयों को एक जो सही बजार भाव भी नहीं मिलेगा और बीज परमाड़ी करण संस्ता उसको खरीदेगे भी नहीं यह तो अपने तरीका बता है कि जवान शितना उसको निकाल कर फिक देने से ही हमें सुद्ध मिलता है और इसे कौन-कौन से बात है जो हमारे किसान भाईयों को इसका ध्यान लखना चाहिए ताकि उनको सुद्ध मिल सके परमानी कर उसका क्राया जा सके बीज बनते समय फूल वाली आवस्था पर सिचाई का विवस्था करना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि जब बीज सेट होता है उस समय जो है अगर नम अग्सा के भी ध्यान देना बहुत ही जडूरी है कई तरह केड़े में कोड़े और बीमारियां फूल वाने वाली अवस्था पर आती है उस समय किट ना सकते दौाओं का परियोग करके किट ने नहीं का रुख थाम करना हो दौाओं का चड़काओं करना चाहिए जिससे कि ह को अच्छा मुनाफ़ा उसे मिल सके अपने अपने देश की बात करें तो भी नए तकनीक में हमारे किसान भाई है फूलों के बीच की बात करते हैं तो फूलों के बीच की जूरुत हमारे किसान भाईयों को पढ़ती होगी फूल के बीच की बात आजकर संकर किसम के सारे पैसा पैसा कमाना है कि वह सामान किस्म का वेजुत पाधन करें चाहे समझी का हो चाहे ओदलहनीifer का हो और अनाजवाली और राजी सरकार के वीच प्रमाडीकर्ड संस्था है उसे निमंधन करente करेंगे और तीन से चार बार उसका निरिक्षड करते हैं खेत में जाकर कि जो पौधा है वो किस्म के अनुरूप है कि नहीं है उसके करने के बाद ही उस बीज को लोग लेते हैं लेने के बाद किसान को पैसा अभी जाड़े का मौसम है और सब्जी फसलों या तरी फसलों में पाले से बचने के लिए किसान भाई पानी की ब्यवस्ता नमी की ब्यवस्ता जरूर रखें चाहे वो टपकुन से पानी दे रहे हैं चाहे खुला पानी दे रहे हैं वैसे हमारे जारकंड में तो हम लोग टपकुन से चाही बिधीक से ही पानी देने की स्विफारिस करते हैं डाक्टर साब ने बाते बता है उसका निश्चित तोर पर अपने खेतों में परियूग करेंगे तो आपको इसका निश्चित रूप से फाइदा होगा और आप आप स्थिर्फ सकत होंगे और बजार में आपको अच्छे दाम मिलेंगे अभी हमने जाना कि गुनवता पर्म बीच का उत्पादन कैसे करें किन-किन बातों का ध्यान रखें तो किसान भाईयों अब हमारा वक्त हो चला है आप से विदा लेने का लेकिन उससे पहले आपको एक बहुत जरूरी की जानकारी दे दू कि अब हमारा जो कारिक्रम क्रिशी दर्सन है वो अब आप यूटूब एवं फेस्बूक पर देख सकते हैं आज का कारिक्रम आपको कैसा लगा इससे जोड़ी कोई भी जानकारी या समस्या हो तो आप हमें पत्र लिख सकते हैं हमारा पता है कारिक्रम क्रिशी दर्सन क्रिशी प्रकोश द्वारा केंद्र जानकारियों के साथ तब तक के लिए इजाज़त दीजिये नमस्कार चुहार जशी दर्सन क्षई दर्सन क्षई दर्सन क्षई धर्शन